हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में railway group d exam के बारे में बात करने वाले हैं कि अगर railway group D exam NSEIT conduct करवाती है, क्योंकि टीसीएस के बीजी शेड्यूल को देखकर यही लगता है कि इस बार railway group D exam NSEIT ही कंडक्ट करवाएगी। तो चलिए जानते हैं अगर railway group D exam NSEIT conduct करवाती है तो क्वेश्चन किस टाइप के पूछे जाएंगे, nseit अभी तक कौन-कौन से एग्जाम कंडक्ट करा चुकी है एवं nseit के एग्जाम सेंटर आपके राज्यों में कहां-कहां है, सारी बातें इस वीडियो में जानने वाले हैं, इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा बस देखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले जानते हैं nseit अभी तक कौन-कौन से एग्जाम कंडक्ट करा चुकी है। तो nseit अभी तक इंडियन रेलवे के एग्जाम, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स यानी कि आरपीएफ के एग्जाम, इंडियन नेवी के एग्जाम, वाइजैग स्टील के एग्जाम, आईसीएआई के एग्जाम, आईसीएसआई के, एम्स न्यू दिल्ली के, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री के, IIBF, BSNL, HPCL, BPCL, Times Group, NGS के इतने एग्जाम अभी तक nseit conduct करा चुकी है। तो nseit अभी तक बड़े से बड़े एग्जाम एवं छोटे से छोटे एग्जाम कंडक्ट करा चुकी है। साथ ही nseit के पास बड़े एग्जाम कराने की क्षमता भी है, इसलिए आपके group D exam NSEIT conduct करवा सकती है। अगर बात करें nseit के द्वारा किस टाइप के प्रश्न पूछे जाते हैं एवं टीसीएस के द्वारा किस टाइप के प्रश्न पूछे जाते हैं, तो nseit के द्वारा क्वेश्चन घुमा के नहीं पूछे जाते हैं, जबकि टीसीएस के द्वारा क्वेश्चन घुमा के पूछे जाते हैं। घुमा के अर्थ है कि ऐसे क्वेश्चन जिसे पढ़ने के साथ ही आपको समझ में नहीं आता है कि क्वेश्चन कहना क्या चाहता है। साथ ही nseit के द्वारा क्वेश्चन डीप में नहीं पूछा जाता है, जबकि टीसीएस के द्वारा क्वेश्चन डीप में पूछा जाता है। तो आप लोग 2018 में जो ग्रुप डी की भर्ती आई थी उसका पेपर देख लीजिएगा, वे पेपर टीसीएस ही कंडक्ट करवाई थी। और 2018 में ही आरपीएफ कांस्टेबल की भर्ती आई थी, उनका पेपर देख लीजिएगा, वे पेपर nseit conduct करवाई थी। दोनों एग्जाम टेंथ लेवल के एग्जाम थे। जब दोनों का पेपर आप लोग देखिएगा आपको अंतर खुद ब खुद समझ में आ जाएगा। तो चलिए अब जानते हैं nseit के एग्जाम सेंटर आपके राज्यों में कहां-कहां है। तो nseit के इंडिया में टोटल दो सौ उनतीस टेस्ट सेंटर हैं। अपने राज्य का एग्जाम सेंटर चेक करने के लिए सबसे पहले आप लोग अपना जोन सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आप लोग अपना स्टेट सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आप लोग यहाँ नीचे आ जाइएगा, यहाँ सर्च पर क्लिक कीजिएगा। तो जैसे ही आप लोग सर्च पर क्लिक करेंगे आपके सामने आ जाएगा कि आपके राज्य में कितने एग्जाम सेंटर nseit के हैं। जैसे कि बिहार में आरा, बेगूसराय, भागलपुर, छपरा, देहरी, गया, मोतिहारी, मुजफ्फरपुर, पटना, पूर्णिया, सहरसा, इन शहरों में nseit के एग्ज़ाम सेंटर बिहार में हैं। तो इसी प्रकार आप अपने स्टेट का भी एग्ज़ाम सेंटर चेक कर सकते हैं। इस साइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा, वहां से डायरेक्ट आप इस साइट पर आकर आप अपने स्टेट का एग्ज़ाम सेंटर चेक कर सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, तब वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।